Hello my dear friend, you are again welcome to PLC microcontroller and SCADA video lecture. So जैसा कि जानते हैं कि PLC के सभी वीडियोस अपलोड हो गए हैं और आज नहीं तो कल, मतलब केवल दो ही टॉपिक बचा हुआ है पीएल हमारे माइक्रो कंट्रोलर सीरीज़ जो कि थर्ड चैप्टर है उसमें भी। आज के वीडियो में हम serial port operation पढ़ने वाले हैं और कल इंटरप्ट पढ़ेंगे, उसके बाद हमारा थर्ड चैप्टर भी फिनिश हो जाएगा। So let's start the today topic. तो आज के टॉपिक में हम serial port operation पढ़ने वाले हैं। तो जब हम आपको पिन डायग्राम बता रहे थे माइक्रो कंट्रोलर का, उसमें भी serial port का हमने जिक्र किया था और बताया था serial port जो होता है उसका यूज कम्युनिकेशन पर्पज़ के लिए किया जाता है। जो आर एक्स टी और T R D X, R X D और टी एक्स डी जो पिन था वो रिसीविंग और ट्रांसमि-, ट्रांसमिटिंग पिन था। तो मतलब आप देखिए यहाँ पे हम आपको एक एग्जांपल लेकर समझाना चाहेंगे। एक ये माइक्रो कंट्रोलर हो गया और एक ये पेरिफेरल डिवाइस हो गया। तो इनके बीच में हम जानते हैं कि माइक्रो कंट्रोलर जो है कंट्रोलिंग प्रोवाइड करता है। तो कंट्रोलिंग कैसे प्रोवाइड करेगा? कोई तो कम्युनिकेशन सिस्टम होना चाहिए डाटा को रिसीव या ट्रांसमिट करने के लिए, तो वो हम serial port के मतलब हेल्प से करते हैं। तो कम्युनिकेशन देखिए, हम कम्युनिकेशन जो है दो, दो मतलब टाइप से करते हैं हम माइक्रो कंट्रोलर में। एक तो सीरियली करते हैं, एक पैरेलली करते हैं। सीरियली मतलब क्या, one bit at one time. जैसे ये हमारा माइक्रो कंट्रोलर है, ये हमारा माइक्रो कंट्रोलर, ये पेरिफेरल डिवाइस। तो serial port में केवल एक ही हम मतलब वायर का यूज करते हैं, सिंगल लाइन का, और हम अपने डाटा को वन बीट एट वंस, मतलब एक बार में एक ही डाटा को हम केवल सेंड कर पाते हैं। लेकिन पैरेलल में ऑल बीट आर साइमल्टेनियसली, मतलब सभी बीट को एक साथ ही हम करते हैं। और पैरेलल में हम बहुत से लाइन का यूज करते हैं। जैसे एग्जांपल के, अगर एग्जांपल लेके बताएं तो जैसे ये सीरियल होगा तो इसमें केवल एक लाइन का प्रयोग करेंगे और केवल वन बीट एक बार में ही हम मतलब सेंड कर पाएंगे। जैसे यहाँ से हमने फोर भेजा तो यहाँ पे फोर जाएगा एक बार में। लेकिन अगर हम पैरेलल की बात करें तो जैसे ये हमारा माइक्रो कंट्रोलर हो गया और ये पेरिफेरल डिवाइस हो गया, अगर पैरेलल करना है तो हम बहुत ज़्यादा वायर लेंगे। जैसे यहाँ पे फोर टू फाइव सिक्स कुछ भी मतलब हमें शेयर करना है तो एक साथ ही जैसे फोर वायर है, एक से फोर आया, एक से टू आया, एक से फाइव आया, एक से सिक्स आया। तो इससे समझ सकते हैं कि पैरेलल में जब हम पैरेलल कम्युनिकेशन करेंगे तो उसमें सभी बीट को हम एक साथ ही भेज सकते हैं। क्यों भेज सकते हैं कि उसमें बहुत ज़्यादा हम अपने लाइन का यूज कर सकते हैं। लेकिन सीरियल में ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि हम एक बार में एक ही केवल बीट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं इन सीरियल कम्युनिकेशन। तो I hope आपको सीरियल और पैरेलल कम्युनिकेशन समझ में आ गया हो। अब देखते हैं कम टाइप ऑफ कम्युनिकेशन। जो माइक्रो कंट्रोलर जो हमारा होता है उसमें कितने तीन प्रकार के हम कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन लाइन का यूज करते हैं। एक जो सिंप्लेक्स होता है, एक हा-, एक हाफ डुप्लेक्स होता है, एक फुल डुप्लेक्स होता है। सिंप्लेक्स मतलब क्या? सिंप्लेक्स मतलब केवल एक ही लाइन होगा और वो केवल रिसीव करेगा, ट्रांसमिट नहीं करेगा। डाटा को केवल ट्रांसमिट करेगा, रिसीव नहीं कर सकता। वो है जैसे एग्जांपल में प्रिंटर, आप देखे होंगे हम कंप्यूटर, कंप्यूटर जो हमारा होता है उसे कमांड देते हैं प्रिंटर को, केवल वो प्रिंट कर सकता है, लेकिन ये नहीं बताएगा, मतलब वो उधर से कोई इन्फॉर्मेशन सेंड नहीं कर सकता। वो प्रिंटर केवल डाटा को रिसीव करेगा, ट्रांसमिट कुछ नहीं कर सकता। तो हमारा प्रिंटर हो गया, उसको सिंप्लेक्स बोलते हैं।
अब आते हैं हाफ डुप्लेक्स। हाफ डुप्लेक्स जैसा कि आप वाकी टाकी, जो वाकी टाकी इसका एग्जांपल हो सकता है। जैसा कि आप देखे होंगे कि पुराने के ज़माने में जो हम मतलब यूज करते थे जस्ट लाइक मोबाइल, उसको वाकी टाकी के नाम से हम जानते हैं। वो उसमें मतलब एक बार में एक हम एक हम यूज कर सकते हैं, मतलब एक कमांड। जैसे एक बार हम रिसीव कर रहे हैं तो केवल वो रिसीव ही करेगा। जैसे ये ट्रांसमीटर हो गया, रिसीवर हो गया, तो अगर हम मैसेज ट्रांसमिट कर रहे हैं तो, तो एक बार में केवल वो ट्रांसमिट करेगा या रिसीव करेगा, मतलब उससे दोनों पॉसिबल है, लेकिन एक बार में केवल एक ही काम करेगा। अब फुल डुप्लेक्स देखते हैं। फुल डुप्लेक्स एग्जांपल हमारा मोबाइल फ़ोन हो गया। मोबाइल फ़ोन में हम जब चाहें जितना चाहें उतनी बार डाटा को ट्रांसमिट कर सकते हैं, रिसीव कर सकते हैं, मतलब दोनों दोनों काम एक ही साथ कर सकता है, ट्रांसमिट भी कर सकता है, डेटा को रिसीव भी कर सकता है। लेकिन हाफ डुप्लेक्स में केवल एक बार करेगा। हम वाकी टाकी का आपको नीचे जाके आपको उसका फिगर दिखाएंगे, आपको समझ में आ जाएगा, राइट। उसके बाद हम देखते हैं types of serial communication. Serial communication कितने प्रकार के होते हैं? देखिए, एक सिंक्रोनस होता है और असिंक्रोनस होता है। सिंक्रोनस में ट्रांसमीटर एंड रिसीवर are synchronise, मतलब सिंक्रोनस में हमारा ट्रांसमीटर जो होते हैं और रिसीवर जो होते हैं सिंक्रोनाइज होते हैं एक दूसरे से, लेकिन हमारे एसिंक्रोनस में ये सिंक्रोनाइज नहीं होते हैं, राइट। उसके बाद शेयर और कॉमन क्लॉक, मतलब एक दोनों के लिए केवल एक ही क्लॉक होता है। क्लॉक पल्स का आप यूज जानते हैं, क्लॉक पल्स का यूज हम माइक्रो कंट्रोलर में किस लिए करते हैं। तो इनमें दोनों के लिए जैसे से, से हम सिंक्रोनस पढ़ेंगे तो सिंक्रोनस में जो हमारा ट्रांसमीटर है और रिसीवर है दोनों के लिए मतलब एक, एक कॉमन होगा क्लॉक पल्स, क्लॉक होगा, लेकिन इनके लिए जो होगा क्लॉक सेपरेट होगा, अलग अलग होगा। किसके लिए? असिंक्रोनस के लिए। फर्स्ट सिंक, अब कैसे डाटा ट्रांसफर होता है? देखिए, सबसे पहले सिंक्रोनस कैरेक्टर जाएगा हमारे सिंक्रोनस में, उसके बाद डेटा जाएगा, और इसमें सबसे पहले स्टार्ट बिट जाएगा, उसके बाद डेटा जाएगा, उसके बाद स्टॉप बिट जाएगा। इसको देखिए आगे आ, बने रहिए, आगे बहुत अच्छे से आप इसको देखेंगे। अभी तो मैं पढ़ रहा हूँ, उसके बाद समझाऊंगा अभी। देखिए स्टार्ट बिट जाएगा, उसके बाद डाटा जाएगा, उसके बाद स्टॉप बिट जाएगा। इसमें एक बार सिंक्रोनाइज हो गया हमारा, मतलब सिंक्रोनाइज हो गया कैरेक्टर, तो उसको हम ब्लॉक ऑफ डाटा, मतलब डाटा के पूरे ब्लॉक को मतलब सिंक्रोनाइज करके हम सेंड कर सकते हैं। लेकिन एक बार में केवल सिंगल बीट ही हम ए सिंक्रोनाइज, एक सिंक्रोनाइज मेथड से सेंड कर सकते हैं। तो यहाँ से आप Block Diagram हम बनाया है, जैसे ट्रांसमीटर हो गया, रिसीवर हो गया, तो आपने देखा दोनों के लिए क्लॉक पल्स जो होगा सेम होगा, दोनों के लिए, ट्रांसमी-, ट्रांसमीटर के लिए भी रिसीवर के लिए भी। सबसे पहले सिंक्रोनाइज बिट जाएगा, उसको डाटा जाएगा। तो एक बार सिंक्रोनाइज हो गया तो हम ब्लॉक ऑफ डाटा मतलब इसमें सेंड कर सकते हैं। लेकिन इसमें क्या होगा, देखिए इसमें भी ट्रांसमीटर है, रिसीवर है, लेकिन इसमें कोई मतलब हम जानते नहीं कि इसको क्या सेंड करना है, क्योंकि सिंक्रोनाइज नहीं हुए हैं। तो सबसे पहले स्टार्ट बिट जाएगा, स्टार्ट बिट जाएगा, इसका अपना क्लॉक पल्स होगा, इसका अपना क्लॉक पल्स होगा, ये स्टार्ट देगा, फिर यहाँ जाएगा, इसको बताएगा कि हम स्टार्ट बिट लेके आए हैं, फिर ये लेगा, उसका जब हमारा उसके बाद डाटा जाएगा, डाटा पूरा चला जाएगा, उसके बाद लास्ट में एक स्टॉप बिट जाएगा।
तो इसमें हमारा स्टार्ट बीट, स्टॉप बीट फिर डाटा जाता है। तो इनका जो होता है क्लॉक अपना अपना होता है, लेकिन मतलब ए सिंक्रोनाइज में और सिंक्रोनाइज में दोनों के लिए क्लॉक पल्स एक ही होते हैं, क्लॉक एक ही होता है। अब इसके बाद हम जो हमारा Serial port operation है उसमें दो ऑपरेशन पढ़ने वाले हैं। एक जो होता है एस बफ रजिस्टर, मतलब serial buff register, buffer register. और आप जानते हैं, आपने आई आ, मतलब आईसी में पढ़ा होगा कि बफर का यूज हम किसी भी डेटा को सेल्फ होल्ड करने के लिए रखते हैं, मतलब होल्ड करने के लिए डेटा को। तो ये जो हमारा एफ एस बफ रजिस्टर होता है वो एट बीट रजिस्टर होता है, जो कि डेटा को ट्रांसमिट या रिसीव करने में यूज किया जाता है। इसमें भी दो होता है, देख देखिए एक यूनी प्रोसेसर मोड होता है, एक मल्टी प्रोसेसर मोड होता है। यूनी प्रोसेसर मोड किसे कहते हैं? जब माइक्रो कंट्रोलर से कोई भी डाटा हम पेरिफेरल डिवाइस को सेंड करते हैं, जैसे हम वॉशिंग मशीन को कोई भी कंट्रोलिंग कर रहे हैं माइक्रो कंट्रोलर से, तो यूनी प्रोसेसर हो गया कि क्योंकि केवल एक ही हम माइक्रो कंट्रोलर से मतलब पेरिफेरल डिवाइस वॉशिंग मशीन को ही कंट्रोल कर रहे हैं, तो इसलिए ये यूनी प्रोसेसर हो गया। लेकिन मल्टी प्रोसेसर जैसे माइक्रो कंट्रोलर से माइक्रो कंट्रोलर में ही हमें डाटा को ट्रांसफ़र या रिसीव करना है, जैसे हमारा टीवी रिमोट हो गया, रिमोट हमारा क्या है, रिमोट भी माइक्रो कंट्रोलर है। हम जैसे रिमोट के जो ट्रांसमीटर रिसीवर लगे होते हैं, जैसे हम तो रिमोट क्लिक करते हैं तो डाटा हम ट्रांसमिट करते हैं, जो रिसीव करता है वो भी माइक्रो कंट्रोलर ही होता है। हमारा मोबाइल हो गया, ये जो है मल्टी प्रोसेसर मोड होते हैं। तो आपको समझ में आएगा कि यूनी प्रोसेसर मोड और मल्टी प्रोसेसर मोड में डिफरेंस क्या है। डिफरेंस केवल एक है कि एक जो है माइक्रो कंट्रोलर से पेरिफेरल डिवाइस में डाटा को ट्रांसमिट या रिसीव करेगा, और एक जो है micro controller to micro controller में हमारे डाटा को रिसीव करेगा या ट्रांसमिट करेगा, राइट। उसके बाद आता है दूसरा हमारा एस बफ के बाद S control, S con, S con मतलब S control, serial control register. ये भी एट बिट का रजिस्टर होता है। देखिए इसको एट बिट को कैसे हम डिफाइन करते हैं, S M zero, S M one, S M two, R E N, T B eight, R B eight, T one और आर वन. बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से देखिए। जो हमारा ये शुरू का दो मोड होता है, ये जो शुरू शुरू का दो मोड होता है, इसे हम मोड सिलेक्शन के लिए यूज कर सकते हैं। जैसे करते हैं, जैसे हमारा एस एम जीरो है, एस एम वन है, जब दोनों जीरो जीरो होगा तो हम मोड जीरो को सिलेक्ट करेंगे। और ये जो होता है eight bit, eight bit shift register के नाम से जानते हैं। और ये सिंक्रोनो सिंक्रोनस होता है, क्योंकि सिंक्रोनस होगा तभी तो एट बीट हमारा ट्रांसमिट हो सकता है। और ये जो होता है दो दूसरा मोड होता है, जब एक जीरो होगा और दूसरा वन होगा तो ये हम उस समय मोड वन को सिलेक्ट करेंगे। और ये eight bit U A R T होगा। ये ओ आर टी मतलब यू आर टी मतलब फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल एसिंक्रोनस रिसीवर ट्रांसमीटर, मतलब ये एसिंक्रोनस है। एसिंक्रोनस में आपने पढ़ा कि एट बिट से अधिक होता है। जैसे एक तो एट बिट का डाटा हो गया, यहाँ पे स्टॉप होगा और यहाँ पे यहाँ पे स्टार्ट होगा, यहाँ पे स्टॉप होगा। तो ये एट बिट से अधिक मतलब नाइन बिट डाटा को ये कंटेन किए होते हैं। तो जब हमारा वन और जीरो होगा तो ये क्या होगा, नाइन बिट यू आर टी, मतलब इसमें यूनिवर्सल, यूनिवर्सल एसिंक्रोनस हमारा रिसीवर ट्रांसमीटर मोड टू के लिए सेलेक्ट करेंगे। और जब वन वन होगा तो मोड थ्री को हम मतलब सेलेक्ट करेंगे और ये भी nine bit U R T होगा। यू आर टी का हमने फुल फॉर्म आपको बताया, universal asynchronous, universal asynchronous receiver and transmitter, that's simple. उसके बाद जब आ, मतलब हमारा एस मोड वन, जैसे इसको एस मोड बोलते हैं, आ, मतलब serial mode zero, serial mode one हमने सेलेक्ट कर लिया। अब S M two, S M T, S M two का यूज क्या होता है इसको देखते हैं। जो हमारा एस एम टू होता है, जो यहाँ पे लिखा हुआ है एस एम टू, जो एस एम टू मोड होता है वो मल्टी प्रोसेसर कम्युनिकेशन बीट होता है। और ये मोड टू और थ्री को सिलेक्ट करने के लिए मल्टी प्रोसेसर मतलब अभी आपने देखा मल्टी प्रोसेसर मतलब क्या, एट बिट से अधिक हो जाए तो उसको मल्टी प्रोसेसर कहेंगे। आप देख सकते हैं ये nine bit U R T, ये भी nine bit U R T है। जब भी मोड टू और थ्री को सिलेक्ट करना होता है तो हम एस एम टू के द्वारा ही करते हैं। उसके बाद हमारा आर एन ई आ गया, R N E bit. R N E bit क्या होता है, आर ई एन बीट, ये इनेबल सीरियल रिसेप्शन होता है। जब भी हमारे माइक्रो कंट्रोलर को, जो भी हमको कोई भी डेटा को रिसीव करना होगा, सबसे पहले ये इनेबल होगा। जब ये इनेबल होगा तभी डाटा हमारा सीरियली रिसीव हो सकता है। उसके बाद जो होगा टी वी एट और T V, T V eight और आर बी एट आएगा। ये जो होते हैं, देखिए टी मतलब ट्रांसमिट होगा और आर मीन आर मतलब रिसीव हो गया। तो नाइन्थ बीट जो आपने देखा ए सिंक्रोनस मतलब ए सिंक्रोनस कम्युनिकेशन में, तो ये नाइन बिट को कब ट्रांसमिट और रिसीव करेगा, जब टी बी एट हमारा मतलब जब टी बी एट हमारा मोड सेट कंडीशन में आएगा, जब ये वन होगा, जब नाइन बीट, नाइन बीट जो होगा टू और थ्री बीट से ट्रांसमिट होगा और यहाँ बस रिसीव होगा। जब भी हमारा मोड टू और सेकेंड से डाटा कोई भी रिसीव होगा तो नाइन बीट यहाँ पे क्या होगा, आर बी एट से हमारा सेट कंडीशन में आएगा। I hope it's clear. Last हमारा बचता है टी वन और आर वन. देखिए टी वन मतलब क्या, जब सभी डाटा हमारे ट्रांसमिट हो जाएंगे, टी मतलब ट्रांसमिट, हमारा सभी डाटा सीरियली मतलब ट्रांसमिट हो जाएगा तब ये जी वन होगा। और जब तक ट्रांसमिट हो रहे हैं, अभी ट्रांसमिट नहीं होता तब तक ये जीरो रहेगा। वैसे ही आर है, जब तक जब पूरा हमारा डाटा रिसीव हो जाएगा तब ये हमारा जो बीट है वो सेट कंडीशन में आ जाएगा। अदरवाइज जब तक अभी पूरा डाटा को ट्रांसफ़र हमने नहीं किया, मतलब रिसीव नहीं किया, तब तक ये जीरो रहेगा। तो I hope आपको ये बहुत छोटे से वीडियो में आपको समझ में आ गया कि क्या होता है हमारा आ, ये मतलब serial port operation, जिसमें हम आ, कैसे यूज करते हैं कम्युनिकेशन। एक तो होता है सीरियली, सीरियली जो होता है सिंगल लाइन होता है, इसमें मिनी लाइन का यूज करते हैं। आपने इसमें देखा सिंपल सिंप्लेक्स देखा, हाफप्लेक्स देखा, फुल डुप्लेक्स देखा, वाकी टाकी, जस्ट वेट। हाँ जी, तो देखिए आपको शायद ये मालूम होगा कि ये हम पहले के ज़माने में अभी भी हमारे पुलिस जो होते हैं इसका यूज करते हैं। तो ये हमारा वाकी टाकी है, ये एक टाइम में केवल डाटा को रिसीव करेगा या तो ट्रांसमिट करता है। केवल एक बार हम बोल रहे हैं तो बोलेंगे और सुन रहे हैं तो सुनेंगे, मतलब एक बार में एक ही काम करेगा, या तो डाटा को ट्रांसमिट करेगा या तो रिसीव करेगा। तो I hope आज के छोटे से वीडियो लेक्चर में आपको समझ में आया होगा। समझ में आया तो don't forget to share my channel. Thank you.